साचे मन से हम करे सूर्य का गुणगान साचे मन से हम करे सूर्य का गुणगान सूरज देवता आपको बारंबार प्रणाम हमारा बारंबार प्रणाम साथ घोड़ों के रत पल पात हो असवार साथ घोड़ों के रत पल पात हो असवार ए दिन कर देवा तुमें नमन है सो सो बार हमारा तुमसे बढ़कर है नहीं प्रभु किसी का तेज तुम्रा आरा धन रवी देता बूधि विवेक है देवा मात मुकुट है स्वर्ण का गल मुक्तन की माल मात मुकुट है स्वर्ण का गल मुक्तन की माल भक्त जनों के संकट को पल में देते टाल है देवा पल में देते टाल रवी वार प्रिय मानते रवी जो अर्ग्य चढ़ाई बोतिक सुख सब भोग के अन्त वेकुंठ को जाए वो प्राणी सारे ग्रह तुम्हरी प्रभू परिकम्मा है लगाई सारे ग्रह तुम्हरी प्रभू परिकम्मा है लगाई तुम्हरे तेज से है रवी तेज सभी ग्रह पाएं है देवा सुर्य देव प्रत्यक्ष है सुर्य देव साक्षाद सुर्य देव माता पिता सुर्य बंधु भ्रात हमारे सुर्य बंधु भ्रात दिन कर देवा है करे अंधकार का विनाश जिवन में भरते है प्रभू उर्जा और परकाश रवतो उर्जा और परकाश तन मन धन अर पण करो सुर्य मंत्र करो जाप पाप ताप मिट जाएंगे कट जाएंगे संताप सभी के कट जाएंगे संताप गायत्री का मंत्र भी सुरज के मन भाई साचे मन से जो जपे मुक्ति का फल पाएंगे वो बता मुक्ति का फल पाएंगे एक सो आठ माला जपे नाम जपे दिन रात एक सो आठ माला जपे नाम जपे दिन रात सुर्य देव भगवान का पाता आशिरवाद वो बता पाता आशिरवाद कूंगे को वाणी मिले अंधन को मिले नेन कूंगे को वाणी मिले अंधन को मिले नेन भव का ताप सताय ना नाम जपे दिन रात रवेका नाम जपे दिन रात कंचन थार सजाई के रोली मोली के साथ कंचन थार सजाई के रोली मोली के साथ अर्ग्य चणाएं आपको देना आशिरवाद प्रभुजी देना आशिरवाद पूर्व दिशा से हो उदे सुर्य देव भगवान पूर्व दिशा से हो उदे सुर्य देव भगवान अंदकार सब मेटते जग जाता है जहान ये सारा जग जाता ये जहान चंदन कावंदन प्रभु आप करे सुईकार माथा चर्णन तेकते करते जै जै कार है देवा करते जै जै कार मुर्ली धर्मा धव मदन नट खट नंद किशोर मुर्ली धर्मा धव मदन नट खट नंद किशोर अधरन पर मुर्ली सजी करती भाव विबोर रवतों करती भाव विबोर मुर्म कुट सिर मात पल अधरन पर मुसकान मुर्म कुट सिर मात पर अधरन पर मुसकान पीतांबर को धारते मुर्ली मनो हर शाम रवतों मुर्ली मनो हर शाम जै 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 शी यदू नंदन नमो नमो जग दिश जै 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 शी यदू नंदन नमो नमो जग दिश चर्णन में वंदन करूँ देना हमें आशीश कनिया देना हमें आशीश कानन कुंडल स्वल्ण के गल बैजन्ती माल कानन कुंडल स्वल्ण के गल बैजन्ती माल मोटे मोटे नैन तेरे अर घुंग राले बाल का नईया अर घुंग राले बाल यश्मत मां के लाल है नट खट नंद गोपाल यश्मत मां के लाल है नट खट नंद गोपाल देनु चरैया आप है आप ही है नंद लाल का नईया आप ही है नंद लाल श्री विश्नु अवतार है मुरली धर महाराज श्री विश्नु अवतार है मुरली धर महाराज शाम बरण में साज दे भगतों के सरताज भगतों के सरताज उंगली पर गिरी वर धरा नाग आप न थाए उंगली पर गिरी वर धरा नाग आप न थाए पूतन मारी आपने धाम वे कुंट लगाए पूतना धाम वे कुंट लगाए जगपालक श्री क्रिष्ण है स्रिस्ट के आधार जगपालक श्री क्रिष्ण है स्रिस्ट के आधार पावन चरण है आप के नमन है सो सो बार हमारा नमन है सो सो बार अधरों पर वन्सी सजी मीठी बजावेतान अधरन पर वन्सी सजी मीठी बजावेतान राधा सक्यन संकरे आपका गुणकान कनेया आपका गुणकान मधु बन बन सकीयों के संग आप हो रास रचाए मधु बन बन सकीयों के संग आप हो रास रचाए लीला धर लीला रचे अरू लीला दिखलाए सभी को अरू लीला दिखलाए मेत्र सुदामा का सफल जनम थे आप कराए मेत्र सुदामा का सफल जनम थे आप कराए अस्वन से चर्णन दुले सिंघासन विटवाए सुदामा सिंघासन विटवाए द्रापति नैनन बह रहे बीच सभा में नीर द्रापति नैनन बह रहे बीच सभा में नीर द्रापति की नाज रखी आप बढ़ा है चीर कने आप बढ़ा है चीर दुर्योधन में वात जे साग विदुर घर खाए दुर्योधन में वात जे साग विदुर घर खाए प्रेम के वश मेरे शाम जी भक्तन हित चले आए कनेया भक्तन हित चले आए कुप जाका कूबर हरा पागल हाथे दिया मार कुप जाका कूबर हरा पागल हाथे दिया मार पापि कंस कापने पलम किया संधार कनेया पलम किया संधार कानह तुम्रे नाम के चंदन ने गुण गाए कान तुम्रे नाम के चंदन ने गुण गाए चर्ण धूली से आपके मौत तिलक लगाए कनेया मौत तिलक लगाए हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में प्रभु राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में प्रभु राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का नगरी एक अयोध्या जिसके दाजाद शरत थे राम लखन और भरत सत्रुघन पुत्रे चार हुए गुरु वशिष्ठ के सानित में सिच्छा दिक्छा है ली अस्त्र सस्त्र में निपुड हो गए चारो ही भाई गुरु विश्वा मित्र आए है एक दिन फिर तो दरबार बोले राजन इस धरती पे बढ़ा पाप का भार रिसिमुनियों को दानों यग्य न करने देते हैं मैंने सुना है बड़े बल्शाली आपके बेटे हैं आपके पुत्र राम को हम ले जाना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोग्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का विश्वा मित्र को राजन ने किया हाथ जोड प्रेना बोले गुरू स्रेष्ट ये बालक अभी बड़े नादान पापी दुष्टों का ये सामना कैसे कर पाएंगे राम बिना एक पल तो हम भी ना रह पाएंगे गुरू वश्ष्ठ ने फिर राजन को वचन सुनाए हैं पुत्र आपके अंत पापका करने आए हैं भेजो विश्वा मित्रिक संग राजन ना घबराओ जो होगा अच्छा होगा बस देखते तुम जाओ राम लखन को विश्वा मित्रिक साथ पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का मारिच और सुबाहु नाम के दानों दो बल्वान रिसियों को ना करने देते यज्य हमन पुन्यदान बोले विश्वा मित्र तुम्हें वधिन का करना है है माया वी राक्षस दोनों पर ना डरना है राम लखन ने उनके आगे फिर तोशी से जुकाया बोले गुरुवर इनका काल तो हाथ हमारे आया मारिच और सुबाहू को फिर तो ललकारे है राम लखन के हाथों तोनों गए वो मारे है करके अन्त वो दुष्टों का मुनियों को बचाते है पावन कथा सुनाते है लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते है हम कथा सुनाते है जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का रिसी गौतम के आस्रम में उन्हें विश्वा मित्र लाएं देखा एक शिला को राम ये पूछना है चाहें बोले विश्वा मित्र इनका नाम अहिल्या है गौतम रिसी की पत्नी थी ये शाप से बनी सिला है चरण कमल जो पड़े आपके हो जाएं उत्धार है निरजीव शिला यह बन जाएगी सुन्दर नार सिरी राम ने शिला को जैसे अपना पैर लगाया प्रकट हुई अहिल्या और सिरी राम को शी से जुकाया कर उत्धार अहिल्या का फिर लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं प्रकट के जन्न अलोत्या में शीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का विश्वा मित्र अपने आस्रम उनको लाए हैं सीता स्वयंबर पता लगाके जनक रचाए हैं बोले विश्वा मित्र चलेंगे हम भी स्वयंबर में हैं देखे यो था कितने आये सीता कोवर ने विश्वा मित्र राम लखन को जनक पुरी में लाए शर्ट स्वयंबर की जो सिवके धन उसको डोर चढ़ाए उस योद्धा को पती रूप में सीता अपनाए बारी बारी बल अपना फिर सब अजमाने आए लेकिन स्यूख कि धन उसको वो तो हिला न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योद्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगड़े कांग देख के राजा जनक हुए है फिर तो बड़े उदास खाली हुई धरावीरों से होता है आभाज ना रखता ये शर्त जो मुझे को इतना पता होता अपने शर्त पर मुझे को पश्चात आप नहीं होता इतना सुनकर लखनलाल को आया बड़ा ही क्रोध बोले राजन उचित नहीं है ये जो आपकी सोच क्या ओकात धनुस की मैं तो उठा दू ये कैलाश धनुस के मालिक शूसंकर जहां खुद करते है वास विश्वा मित्र लखनलाल को ये समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्न अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो समर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां बोले विश्वा मित्र लखन करो अपना ग्रहन अस्थां कथन तुम्हारा पूरा करके दिखलाएंगे राम उठकर राम ने विश्वा मित्र को है शी से जुकाया आकर शू के धन उसको अपने हाथों में है उठाया लगे चढ़ाने सिरी राम जैसे ही प्रैत्यंचा हुई भयंकर गर्जन शू का धन उस ही तूट गया सिरी राम के गले में डाली सीताने वर माला परशुराम के क्रोध की किन्तु भणक गई ज्वाला सिरी राम फिर परशुराम को भी समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्ना योधा में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का राजा जनक ने विश्वा मित्रे से किया है ये अनुरोध पुत्री उर्मिला भी है मेरी विवाह के योगे सुरुत किरती और मांडवी को भी हम चाहें चारों पुत्रियों को हम दशरत की वहू बनाएं फिर तो राजा दशरत को संदेशा भिजवाएं सुने खबर जो राजा दशरत फूले नहीं समाएं शुभ मुहूरत में दशरत आये लेकर बारात चारों ही भाईयों का हो गया विवाह एक ही सात सारे अयोध्या बासी मिलकर खुशी मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का लेकिन ये खुशिया तो शायद की थोड़े दिन की राज तिलक की तैयारी जब सुरी राम की हुई कैके इने कभी दसरत जी से वचन भराए थे वही वचन अब दशरत जी से लेना चाहे थे मांगा है वनवास राम के लिए तो चोदा वर्ष का राज तिलक हो राम की जगहां मेरे बेट भरत का सुना जो राजा दशरत ने वो हो गए है मुर्छित किन्तु रानी कैके इना छोड़ी अपनी जिद छोड़े तड़पता दशरत को वनवास वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोधा में शीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का पुत्र विरा हमें दशरत ने तो दिये हैं प्राड गवाएं गए हुए न निहाल लोट के भरत भी हैं आएं जाना सारा हाल खुब अपनी मा को को साँ भाईया राम के साथ किया क्यूं आपने ये धोखा जाकर वन में लोटन की भी राम से की विंती किन्तु राम ने दी हैं दुहाई पिता के वचनों की बोले भरत के राज सिंहासन पे न बैठ पाऊं अपने चर्णों की भाईया तुम दे दो मुझे खडाऊं चरण पादुका लेकर राम की लोट ही आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोत्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते हैं बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते हैं बिगडे का बील राज ने सिरी राम को सर्यू पार कराई दंडक वन में आ गए हैं फिर दोनों ही भाई कितने ही रिसिमुनियों का फिर तो उत्थार किया राम लखन ने दानों और दुष्टों को मार दिया जूठे बेर भी शबरी के स्री राम ने खाए हैं एक मिशाल भक्त वस्सल की राम बनाए हैं पंचवटी में एक सुन्दर सी कुटिया बनाई हैं घूमत घूमत सुर्पन खा फिर वहां पे आई हैं नकटी भूची उसे लक्षमन जी तो बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोगा में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां रोते बिलखते वह भाई रावन के पास आई बोली के वन आये हैं लगते हैं सगे भाई छोटे भाई ने काट लिये मेरे नाक और कान उन्हें भुगत ना होगा अपने की ये कभी परिनाओ जाकर उन दोनों भाईयों को ऐसा सबक सिखाओ किस से वहर लिया है उनको जाकर ये समझाओ मामा मरीच को फिर रावन ने अपने साथ लिया सोने का मरिग उसने है मारीच को बना दियाओ राम लखन उस म्रिग के पीछे चले ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे कां फिर राम ने माया से साधू का भेश बनाया करके हरण वो सीता का लंका में ले आया आये दोनों लोट के देखा खाली है कुटिया लगे पूछने राम लखन से कहा गई सीता फिर तो जटायू ने हैं उनको सारा हाल बताया ले गया है हरके सीता को पापी रावड आया काट दी मेरे पंक जो मैंने उसे रोकना चाहा गिध राज ने सिरी राम को सारा हाल सुनाया सीता विराह में दोनों भाई रुदन मचाते हैं पापन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का किस किंधा परवत पर फिर तो राम लखन आयें जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का किस किंधा परवत पर फिर तो राम लखन आयें बाली वध करके सुग्रीव को मित्रे लिया बनाएं वानर से ना सहित लगे सीता की करने खोज आया सागर रस्ते में दिया हनुमान को भेज सोयो जन का लांग के सागर हनुमान आयें अशोक वाटिका में बैठी मालिया है पता लगाएं राम निशानी दे करके माता की धीर बधाईं सिग्र आपको लेने माता आएंगे रगुराईं भूख लगी तो मीठे फल वो खाना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में अश्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां भरक पेट फिर हनुमान ने फल भी खाए हैं लेकिन दानों पहरतार उसे रोकने आए है अपनी गदा से मार मार के सब को दिया भगा पता लगा जो रावन को फिर अक्षे को भेजा अक्षे को भी मार गिराया मेघनाथ फिर आए ब्रह्म फास फिर मेघनाथ ने उन पर दिया चलाए हनुमान को बाध के वो दरबार में लाए है रावड के आदेश से पूछ में आग लगाए है लेकिन लंका रावड की वो जला ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोग्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगडे का भक्त विवीशन आए है फिर रावण के दरबार बोले लोटा दो सीता को मत करो अत्याचा सिरी राम अभि कर देंगे तेरी भूल को भी माफ वरना धरा से राक्षस जाती हो जाएगी साथ क्रोध में भरके बोला रावण क्या तुमको नहीं ग्यान मेरे आगे शत्रू का जो करते हो गुडगा भिनास काले विपिरीत बुद्धी रावण की हो आई मार के लात भगा दिया उसने अपना विवीशन भाई रामा दल में फिर तो विवीशन आही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का आके भी भी सड़ सिरी राम को करते हैं प्रणाम बोले भ्राता रावन को बड़ा हो गया है अभिमान प्रभु उन्हें समझाने की मैंने बड़ी है कोशिश की लेकिन कोई बात उन्होंने मेरी सुनी नहीं सिरी राम ने भक्तव भी सड़ को है गले लगाया करके जला भी सेक उन्हें है लंका पती बताया बोले सागर पार कैसे लंका में जाया जाएं भक्तव भी सड़ बोले से तु निर्मार किया जाएं नल और नील नाम जामवंत उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोत्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले काम नल और नील जो भी पानी में वस्तु गिराएंगे दूबे ना पत्थर पानी में तैरत जाएंगे बोले सारी वानर से ना उठा के पत्थर लाओ हनुमान तुम राम नाम भी उन पर लिखते जाओ पत्थर तैरे पानी में जो हो राम का नाम फिर से तू निर्मार का सबने सुरू किया है काओ अपने अपने काम में लग गई बानर से ना सारी कोई लाया पेल उठा कर कोई पत्थर भारी सागर पे वो राम नाम का से तू बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम बना के से तू रावन की लंका पेकरी चढ़ाई त्रिजटा राक्ष सिने सीता को सब बाते बत लाई अशोक वाटिका में रावन गरजते हैं आए माया भी वो शीस राम का काटिक हैं लाए देखो सीता शीस राम का काटिक मैं लाया हूँ बन जाओ अर धांगिनी मेरी मैं फिर कहता हूँ शीस देख कर सीता माता करने लगी विला हे भगवन का भूल हुई है कर दो मुझको माफ थोड़ी देर मेरा वड़ वापस लाटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में शी राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगड़े का लोट गए जो रावन तो फिर त्रिजटाने समझाया मत करो कोई चिन्ता बेटी ये रामण की माया कौन मार सकता है उनको खुद विश्णू अवतार वो तो करने आए हैं इन दुष्टों का संहार हो गई चुप सीता माता जो त्रिजटाने समझायी अब तो इक पल की भी माता ना बर दास्त जुदाई कैद ना जाने कितने दिन मुझे और रहना है रुकेगा कब मेरी आँखों से मा असवन का बहना है ना जाने क्यों सिरी राम अब देर लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोगा में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का हुआ अप्षकुन जो मन दो दरी रही थि ठाल सजाएं पता लगा के सिरी राम चड़ लंका में आएं अपने पति को मन दो दरी भी फिर है लगी समझाने आहंकार वस रावन बात न किसी की भी माने बोला पी ये बाहु बल पर मेरे शक क्यूं करती इंद्र देव करते हैं वर्सा पवन बुहारे धरती भूल गई क्या इन ही भुजाओं से कैलाश उठाया आज तलक कोई बाल भी बाका मेरा न कर पाया यक्ष गंधर्ब और देव भी टिक ना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का आखर युद्ध का लंका में संख है फूक दियां जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का आखर युद्ध का लंका में संख है फूक दियां वानर सेना ने आक्रमन है लंका पिकियां एक एक करके रावण के सब योधा गए है मारे किन्तू रावण के मन में भी धधक रहे अंगारे मारे गए सब पुत्रे याद फिर मेघनाथ की आई तुम ही जीत सकते पुत्रे अब तो यह लड़ाई मेघनाथ को भी था अपने बल पे बड़ा अभिमान लखन लाल उसके आगे युद में खड़े है आउन धम्हाजी की दीवुई शक्ती उन पे चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्रायोत्या में शिरी राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का लगी जो शक्ती लखन लाल को मुर्छा आई है सारी वानर सेना में मायूसी छाई है सिरी राम भी बैठ पास में करने लगे विला जा मुवंत आकर बोले प्रभुना चिन्ता करया वैध सुसेन को हनुमान जी लेकर आएंगे इस सक्ती का वो कोई तो तोड़ बताएंगे फिर तो वैध सुसेन को हनुमान जी है लाएंगे बोले वैध सुसेन सजीवन लेकर कोई आएंगे लेने बूटी हनुमान जी फिर तो जाते हैंगे पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मयोधा में अश्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का बूटी लाने को हनुमत ने जैसे भरी उलान देखा रा हमें एक साधू को जपे राम का नाम सुन के राम का नाम है हनुमत उसके पास आएं बोला की मैं संजीवन तो दुंगा यहीं मगाएं जा असनान उस तालाब में करके तुम आओं तब तक मैं बूटी मंगवा दूँ देखते तुम जाओं हनुमान ने जैसे ही तालाब में पैर बढ़ाया उस साधू का जल मकडी ने सारा भेद बताया काल ने मिदानों था जिसे परलोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नां बन जाते बिगडे का जो सुमरे राम का नां बन जाते बिगडे का द्रोडा गिर परवत पर फिर तो पहुच गए हनुमान पर संजीवन बूटी को वो ना पाए पहचा क्यूंकि रावन के दूतों ने जाकर आग लगाई हनुमान को सारा परवत जलता दिया दिखाई लेकर राम का नाम उसने परवत ही उठाया है हनुमान ने राम भगतों का फरज निभाया है सुर्यों तैसे पहले ही वह पूटी लाए है हनुमान ने लखन लाल के प्राण बचाए है भरत बराबर भाई का वो दरजा पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में सी राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम लखन लाल और मेघनाथ में युत्त हुआ बड़ा भारी लेकिन पाप की ताकत आखिर धर्म के आगे हारी मेघनाथ को लक्षमन ने पर लोक पठाया है फिर रावन ने कुम्भ करण भाई को जगाया है कुम्भ करण भी रावन को अब लगा है समझाने लेकिन जिद पर अड़ा फरावन बात नहीं माने भाई के लिए युद्ध में उसको फिर जाना ही पड़ा मारा गया है कुम्भ करण भी रावन हुआ खड़ा भक्त विभी सड राम को उसका राज बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जुवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का अमरित कुंड है इसके पेट में ऐसे ना मर पाएं अगनी बार चला के तुम स्री राम दो से सुखाई फिर रावण ने भाई भी भी सण को है धिकारा तेरे कारण खत्म हुआ है वंस मेरा ये सारा होगे राम भक्त तुम लेकिन जब भी नाम तेरा आए सारी दुनिया कहेगी घर का भेदी लंका ठाएं आखिर राम ने कर दिया है फिर रावण का संहार वानर से ना बोल रही स्री राम की जैजैकार लंका पती विभी सण को फिर राम बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरी राम का नाम बन जाते बिगडे काम लंका विजय कर लोट आयो त्या सिरी राम आएं जो सुमरी राम का नाम बन जाते बिगडे काम लंका विजय कर लोट आयो त्या सिरी राम आएं सारे आयो त्या वासियोंने है घी के दीप जलाएं आयो ध्यावा सिदी पावली तभी मनाए थें क्यूंकि धर्म से पाप के ऊपर विजय जो पाए थें सिरी राम की कथा ये पावन सुनता है संसार कथा को सुनने मात्र से ही हो जाता उद्धार राम नाम गुण गाते रहते हंस राज रिलहन दियस पाल भी करता है स्री राम चरण बंदन फोजी सुरेश से लाखों भक्त स्री राम गुण गाते हैं पावन कथा सुनते हैं लेके जन्म योध्या में स्री राम क्यू आते हैं हम कथा सुनते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का लेके जन्म बन जाते हैं